हेलो फ्रेंड जैहिन आप सभी को पता होगा कि इंटरनेट सट डाउन चर रहा है इंस्टिंग गडाम नहीं चर रहे फेस्बूक नहीं चर रहे हैं यहां तक कभी गूगल चलाने में भी परसानी आ रहे हैं तो कुछ न्यूज आउटलिट से यह निकल कर आ रहा है कि इंटरन किनारे बिच हाया हुआ है जो एक जगा से दुसरे जगा तक इंटरनेट कनेक्टिविटी पहुंचाती है उससे अटक करकर डिस्ट्रॉय कर दिया है और यह कौन सा इंटरनेट कनेक्शन डिस्ट्रॉय कर दिया है अभी तक तो ऐसा देखा जा रहे हैं इंडिया में इंटर डाउन चर रहा है लेकिन इन्होंने जो अटैक किया है कौन सा केबल इसमें डैमेज हुआ है तो अमूमन बहुत सारे न्यूज आउटलेट तीन बता रहें और कुछ चार बता रहें चार बता आनों बालों में से सिर्फ एक ही आटाइमस मागजीन जो अमेरिका की परमुक मागजीन वह बता रही है लेकिन जाए टाइमस अफ इंडिया हो गया है अदर अलजजीर हो गया यह सब बोण हैं वह तीन के वलकर है कि उनको डिस्टोआ कर दिया गया हाउटीस के इंडिया गेटवे डिश्टु आये हुआ है उसके बाद सिसकॉम एंड टीजी एंगल यह इंटरनेट के वल डिश्टु आये हुआ यह सारे इंटरनेट जैसे कि हम अभी मोवाइल जो चला रहे हैं यह आप स्मार्टफोन चला रहे होंगे यह कोई लैप्टॉप टैब चला रहा होगा तो इसमें जो इंटरनेट आता है यह सेटलाइट के थू नहीं आता है यह समूंद्र में एक परकार के बड़ी-बड़ी म को सप्लाई कर दिया जाता है अगर इसको डिस्टर्ब किया जाएगा तो हमारा इंटरनेट कनेक्टिविटी क्या होगा इंटिस्फंक्शनिंग करने लगेगा प्रोपर वे में नहीं चलेगा जैसे कि अभी आप नुज में सुन रहे होंगे या आप ट्यूटर चला रहे हो होंगे फेस्बुक चला रहे होंगे आइस्टा चला रहा होगे तो आप पास यह जानकारी आ चुकी होगी किभेटटाउन हो चुका है इंटर्नेट का अछर बाएक that ब्रेक्डाउन सबसे पहला जो ब्रेक दायımız的डेश में देखा गया था चोब Χार 我 १िशक्त दीक्शshow on किस समय पर हाउती नहीं से अटेक किया है लेकिन सबसे पहला जो इंसिडेंट देखा गया था जीबुट्टी में देखा गया था 24 फरवरी के उसके बाद ये अटकले लगाया जा रही है कि बताया जा रहा है कि ऐसा हुआ है तो जितने सारे भी रेट सीसे होके उजारते बिसकली ये बात मत हैं मतलब कि जितने केबल सो इंता पूड़े वर्ड में प्रभ्ाइड के आ यह हंट कंट्री को प्रभ्इड के जा रहा है तो रेट सी के टौरे जो इंटरनेट केबल गया हुआ है वो 25 कंट्री को एटलेस इंटरनेट कनेक्टिविटी की सुधा उपलब्द करवाता है लेकिन इस छेत्र में हम देखेंगे जो है एक क्रिसियल रोल प्ले करता है किस चीज में डाटा ट्रांस्मिशन करने में जैसे कि इंटरनेट में क्या होता है कि आप यहां ब खटा खट खट गुगल किजियेगा गुगल भाहिया से पुछयगा कि यवी इंटरनेसंनल प्रणक के बारे में बताएगें जट से आपको यल्यो निशनल पारे में बता देगे आप वहां नहीं भी जाहिएगा आप उसकी वीडियो देख सकते हैं उसके बारे में जैसे पुछ होते हैं कि यूरोप में कुछ साइट बने हुई है उसके बारे में अगर आप को information एसिया के किसी देश्या नहीं माल लिजेगा को नेपाल से कोई application बना हुआ है कोई sites पर आप जाते हैं यूरोप के कोई अस्तिया के कोई site पर जाते हैं जो अस्तिया में साइट बना हुआ वो नेपाल में बैठे कोई देख रहा है तो वो साइट को अप्रोपर यूज नहीं कर पाएंगे तो यह सारे ही होते हैं क्यूंकि हर जो कंट्री में जैसे कि मैं यहां इंडिया बना रहा हूं वीडियो तो अगर मैं इंडिया के किसी केरला से हूँ त तो मैं इंडिया से इसको डाटा का अपलोड कर रहा हूं अगर यहां पर ब्रेक Rodas हो तो मैं डाटा तो Upload कर नहीं पाउंगा और मेरा जो एक subscriber होगा है वो अगर बैठा हुआ है नीदर लैंड में तो वो किस परकार से मेरा वीडियो देख पाएगा नहीं देख पाएगा क्यों क्योंकि यहां पर इंटरनेट का सब्डाउन चर रहा है और मैं जब वीडियो को अपलोड करने जा रहा हूं यूटूब प पा रहा है तो वहां का जो subscriber बैठा हूँ कैसे देख पाएगा वो तो इंतिजार कर रहा होगा अड़े इनका वीडियो आया इकागरता का मैं देखूंगा सबसे पहले इनों तो बहुत शार समझाया तो यह तो अभी तक नहीं हो सकता है इस परकार से इंटरनेट ब्रेकडा करेंगा ज़िक्से सारो इंटरनेट केवल गयुक लेँए पाकacements को यह तंफान को इंडिया के लिए यह तो इसी सब मेंसे कोई तीन केबल है जिसको डिश्ट्वाइ कर दिया गया हाउती रिवेल्स के द्वारा तो अभी तक यह जो एड्रेस हुआ था बस किसने एड्रेस किया टाटा कम्मुनिकेशन ने हाँ भरसोर मन्द कंपनी जो हमारे है टाटा जैसे कहा जाता है कहा वात है भी कहा जाता है कि इन गल्फ लाइन जो हमने बीचाया वह प्रोपर वर्क नहीं कर रहा है किसने बताया टाटा कम्मुनिकेशन ने बताया क्यों कि वह जो डाटा टांस्मिशन है ट्रांस्मिशन वह पॉसिबल नहीं हो पाड़ा है फ्रेक्वेंटली लेवल पर नहीं हो जैसे कि माल लिए कि इसी से पराइब इंटरनेट विसकाली क्या इंटरनेट क्या डाटा ट्रांस्मिशन हो आप इंटरनेट पर जाईएगा और आप सर्च केजिएगा कि मुझे घोष्ट का फोटो दिखाईए जब इंटरनेट पर किसी ने अप लोड ही नहीं किया होगा तो वह कहां से आपके आइडी दिखाईए वह किसे चैट करते हैं अगर उनका आइडी होगा इंस्टा पर तब आप देख पाएंगे तो यहीं सब वायर होते हैं वह डाटा ट्रांस्मिशन करते हैं ठीक उसी परकार से जैसे हमारे घड में एलेक्ट्रिसिटी होता वायर के थ्रू वह बहुत सार रूम है किचन है बातरूम है डाइनिंग नूं यह चलाए घ्ड चला मेँ और जो अभी यह मन की गर्मेन्लट है जो एक्जाईल में अभी यहमन की जो गशाईल में उन्होंने ये भी कहा है और साथ में sono British यह और अटेक करेंगे रेट में यह यॉउरोप का ुए कुछ अफ्रिका से भी करनेक्टिवीटी रखता यह कर दिया का यमन में जो जाइल यमन में अभी क्या है की पोसिबल है कि हांथी अटेक कर सकता फिर से कहां पर गल्फ ओफ एडड़ं में जो उसके मेरी टाइम जो Garage अब बैसकिली यह बात आती है कि यह क्यों अटेक पा बाएं देख़ें जो भी यह वायर जो connectivity वायर यह जो गया हुआ है यह कहा है maritime zone में किसके यमन के maritime zone में maritime zone में क्या होता है यह c zone होते यह जैसे कि 12 nautical mile तक यह जैसे क्या होगा कि इनका exclusive right होगा कि 12 nautical mile में अगर कोई ship उनके cost से 12 nautical mile के बीच में कोई भी ship आने के लिए उनसे permission लेना होगा या कोई भी research work करने के लिए उनसे permission लेना होगा तो यहां से जो wire गया हुआ है अगर इनने कोई ठीक करने भी जाता है तो क्या Yemen के rebellion से हावती जो है उनसे permission लेना होगा तो वो क्या करेंगे अटेक कर देंगे जिस कारण से अभी तक किसी ने जाकर देखा भी नहीं सिर्फ टाटा ने टाटा कॉम्निकेशन नहीं एड्रेस किया है कि ऐसा हो चुका है और कुछ यह बिटिस है यह जूट बोड़ रहा है या या होती पर यह आरोप लगा रहे है ऐसा भी हो सकता है बिसकली फ्रेंड जो यह इंटरनेट केबल जो बिच्छाया जाता है समुन्दुर में यह एक बहुत चैलिंजिक टास्क है यह कोई भी देश नहीं कर सकता बड़े-बड़े देश की यह समुन्द्र है तो उसके बाद यह सबसे नीचे जो सीबेट है उस पर यह बिचाया हुआ होता है आप समझ सकते हैं कि इतना नीचे अटेक करना बहुत बड़ी बात है और यह जो सम्मरीन भी चलती है तो यह सीबेट से काफी ऊपर चलती है तो माल लिचे जो 300 फिट नी डेरेक्टली चाहिए तो उसके डीसटोई किया गया है यह जुट कहा यह जा रहा जैसे यह पता ही नहीं चाहिए कि यह अनकलेर है कि केवल को तो वहां तक जाने के लिए उनके पास टेक्नलोजी होनी चाहिए गाइडेडल होना पास नहीं है इंके पास पर क्या होता है वह बहुत दीप समध्य होती है जो शीफ होती है वह बहुत अंदर तक की घराई में जाकर यह केबल को बिछा देए तो इस परकार कर टेक्नलोजी चाहिए तो ये टेक्नलोजी तो हमें ने लगड़ा हाउती के पास अभी तक आया है और आ भी गया तो पता भी न चले तो लेकिन यहाँ पर हाउती क्या सबसे बड़ी बात है कि हाउती पर यूएस यूके और इनके एकज या इनका कोई साजी से हमें बदनाम करने का पुड़ा दुनिया में तो भाई लोग हम नहीं जानते हैं कि यह किनकी साजी से हाउती ने ऐसा किया है या यूएस और यूगे की बात है लेकिन एक बात तो सब जानती है कि इंटरनेशनल कॉमणेटी में उसी की का बोलबाला श् Torah चलते हैं जिसके पास स्टेंथ पाबड़्स हो कहीं को सभी कोई कोने में किसी चलती है यूएस पाट कर्येंगों देखते हैं क्या बात करां करना चाहते हैं नार चाहिए वेर इज यून की तो अस्तापना 1945 में हुए ठी किसलिए कि ये विस में जितने सारे मैटर है उसको सॉल्ब करें जो विस में अगर लराई कहीं जगरा चाहरा है कुछ ऐसी प्रसिती आ गए जिससे बहुत सारे देश उल्जन मुझे जैसे कि वर्ल्ड वार फिर से ना हो वर्ल्ट वार क्या हो फिर से ना हो जैसे कि अपर इन्टरनेट कनेक्षन कहां से रेट चिंटरनेट कनेक्षन एंडिया उर्ट कर रहा है तो यह बहुत सारे यूरोप और इंडिया में करना हूँ एसिया में बहुत सारे देश हैं तो लगभग पचास-सार देशों को यह प्रभावित कर रहा है तो अभी UN कहां है ट्रेड रूट जो स्वेच कनाल से होकर चल रहा था वो अब 10% ही रा गया क्योंकि अब सिप उधर स लेगा तो UN इस स्थिति में कहां है क्यों ऐसा नहीं लग रहा है कि UN USA का पुछ लगभू बन गया है जो USA कहेगा उसके बारे में यहां पर UN को सामने आना चाहिए तो यह बताना चाहिए था कि क्या प्रब्लम है हावति क्यों अटेक कर रहा हावति वाले को समझाना चाहिए तो हम इस से यह देखें जैसे कि इंडिया ने एक प्रस्ताव डाला था कि अगर पांच UN का विटो मेंबर्स हैं वो अगर किसे पे बोट कर देते हैं अगेंस्ट में लेकिन जो नौन विटो पाबर देश हैं लग बग वन फोटी के करीब अगर वो फेबर में बोट कर देत करने तो वो ओवर राइट कर देंगे पांच वीटो पाबर देश को लेकिन यह भी अभी UN में सुधार नहीं हो तो UN एक डिसफंक्शन और्गनाइजेशन हो गया तो दोस्तों आप लोग कमेंड में बताए क्या UN आज के देश में कोई रोल प्ले कर रहा है साईसे कोविड म भी हमने वही देखा और हावति के बारे में आप कमेंड करके बतायें कि आपको फ्री एक रिवेल गृप है वह कैसे माइटी यूएस को चैलेंज कर रहा है यूएस को सूपर पावर कहा जाता है जिसको चैलेंज अभी एक दो दिन पहले उन्होंनों यूएस को डुबा दि या यूग एक कार्गो शिप को डुबा दे तो हाउती कैसे अमेरिका के को चैलेंज कर रहा है उसके बारे में हम मैं जाना की दुनिया में जियो पॉल्टिक्स घटना है जो हमारे स्वस्त मंस्तिस के लिए देश दुनिया में क्या हो रही में हमेसा जानना चाहिए और आप चाहिए और आप सभी को यह जनना अबस्य के लिए इतना ही दोस्तों विढ़े लेते कोई कुछ में इंटरनेशनल इवेंट फिर से होता है या इंडिया में कुछ बड़ी इवेंट होती है तो मैं वापस आऊंगा एक आकरता विद्या पीठ में और उसके बाड़े में डिटेल आपको डिस्कॉस करना चिंगा आज का था हाउती ने अटेक कर दिया अपडेक डानू लेकिन अभी तकक यह कंफार्म नहीं लिया क्elyn जीमदारी नहीं लिये और यहमन के चारतो किया ऑच किया तो आज क्रलें इतना है आप कमेंट में बताइएगा किस ने अटेक किया तैंक यू